हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Dear Learners में। और आज की क्लास में हम लोग UPSSSC PT में पूछे जाने वाले जीके के SYLLABUS के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर हम बात करें पीटी एग्ज़ाम की, तो इसमें हंड्रेड क्वेश्चन, हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि हंड्रेड मार्क्स के होते हैं। और सबसे ज़्यादा जो इसमें वेटेज रहने वाला है वो यहाँ पर जीके का रहने वाला है, क्योंकि जीके से रिलेटेड फिफ्टी क्वेश्चन यहाँ पर इस एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं जो आपको देखने को मिलने वाले हैं। और यहाँ पर जो फिफ्टी क्वेश्चन होंगे ये जीके के हर एक सेगमेंट से रिलेटेड होंगे और किस सेगमेंट से कितने मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उन सभी के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं आज की क्लास में। तो सबसे पहले देखते हैं ओवरऑल क्या वेटेज रहने वाला है जीके के अलग-अलग सेगमेंट से रिलेटेड। और जैसा कि ऑफिशियल वेबसाइट में जो, अ, SYLLABUS दिया हुआ है उसी के अनुसार यहाँ पर हम आपको बताने वाले हैं उस SYLLABUS के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पर अगर हम बात करें हिस्ट्री की, यानी जो भारतीय इतिहास है जिसमें आपका एंशिएंट हिस्ट्री, मेडाइवल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री तीनों ही इसमें शामिल हैं, तो इससे रिलेटेड टेन क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में पूछे जाएंगे, यानी कि UPSSSC PET के एग्जाम में पूछे जाएंगे। उसके अलावा भूगोल यानी कि जियोग्राफी से रिलेटेड फाइव क्वेश्चन आपको देखने को मिलने वाले हैं। उसके अलावा जो भारतीय अर्थव्यवस्था है यानी कि इकोनॉमिक्स, इससे रिलेटेड भी फाइव क्वेश्चन, और जो भारतीय संविधान यानी पॉलिटी जिसे हम कहते हैं, यहाँ से भी फाइव क्वेश्चन। उसके अलावा जो सामान्य विज्ञान जनरल साइंस यानी जिसमें फिजिक्स भी शामिल है और आपकी केमिस्ट्री और बायोलॉजी के क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेंगे, तो यहाँ से भी, अ, फाइव नंबर के क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे। फिर आता है जनरल अवेयरनेस, जो कि सामान्य जागरूकता या सिंपल भाषा में इसे हम स्टैटिक जीके कहते हैं, यानी जो भी इन सेगमेंट के अलावा जो अदर टॉपिक्स होते हैं, जनरल टॉपिक होते हैं, स्टैटिक जीके से रिलेटेड टॉपिक होते हैं, यहाँ से आपको टेन क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं। उसके अलावा सामायिकी जिसे हम करंट अफेयर्स कहते हैं, यहाँ से भी दस क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे, टेन क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और इन सभी को जब आप ऐड करेंगे तो ये आपका टोटल बनेगा फिफ्टी क्वेश्चन। तो फिफ्टी क्वेश्चन इसी प्रकार से डिवाइड किए गए हैं और इनमें क्या यानी कौन-कौन से टॉपिक्स के बारे में हमने पढ़ना है वो सभी हम आपको डिटेल में बताने वाले हैं एक तरफ से। तो सबसे पहले यहाँ पर अगर हम बात करें इंडियन हिस्ट्री की, भारतीय इतिहास की, तो इसमें कौन-कौन से टॉपिक से रिलेटेड जो क्वेश्चन हैं वो हमको पढ़ने हैं, क्योंकि यहाँ पर हम क्वेश्चन वाइज ही इनको पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें इंडियन हिस्ट्री में, तो सबसे पहले यहाँ पर जो टॉपिक है वो है सिंधु घाटी सभ्यता। सिंधु घाटी सभ्यता ये एंशिएंट हिस्ट्री से रिलेटेड है, यानी जो हमारी हड़प्पा सभ्यता रही, मोहनजोदड़ो की सभ्यता रही, उससे रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। साथ ही साथ जो वैदिक संस्कृति है यानी जो वैदिक सभ्यता है, उत्तर वैदिक काल, ऋग्वैदिक काल, जो हमारे वेद रहे, उन सभी से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिलेंगे। फिर आता है बौद्ध धर्म, यानी जिसमें गौतम बुद्ध से रिलेटेड, अ, चीज़ें दी गई हैं। फिर आता है जैन धर्म, यानी महावीर स्वामी से रिलेटेड, जैन धर्म से रिलेटेड भी कई सारे क्वेश्चन हमारे पूछे जाते हैं। फिर आता है मौर्य वंश, जिसमें सम्राट अशोक के बारे में हम स्पेशली पढ़ने वाले हैं, क्योंकि ये एज it is SYLLABUS है जो हमारा, UPTSSC की वेबसाइट में दिया हुआ है। तो फिर आता है यहाँ पर गुप्त वंश, और गुप्त वंश में भी कई सारे वैसे तो शासक रहे गुप्त वंश के, जिसमें समुद्रगुप्त और चंद्रगुप्त द्वितीय मेन है जिनके बारे में हमको पढ़ना है। फिर यहाँ पर जो अगला टॉपिक है वो है हर्षवर्धन से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बनेंगे उनके बारे में हम पढ़ेंगे। फिर आता है राजपूत काल, यानी जिसमें अलग अलग कई सारे अगर हम बात करें जैसे कि जो चौहान साम्राज्य रहा, साथ ही साथ कन्नौज के लिए क्या संघर्ष रहा, राष्ट्रकूट वंश, इन सभी के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। फिर आता है हमारा सल्तनत काल, और सल्तनत काल बेसिकली आपका रिलेटेड है दिल्ली सल्तनत दिल्ली सल्तनत से, जिसमें यहाँ पर पांच वंशों का शासन रहा। गुलाम वंश आपका हो गया, तुगलक वंश, खिलजी वंश और उसके अलावा जो लोधी वंश है, इन सभी का शासन रहा। तो दिल्ली सल्तनत के नाम से भी इसे हम जानते हैं और मिडाइवल हिस्ट्री में हम इसको पढ़ते हैं। फिर आता है मुगल साम्राज्य, और मुगल साम्राज्य में भी जो कई सारे शासक रहे जैसे बाबर, हुमायूं, अकबर, शाहजहां, जहांगीर और औरंगजेब, इन सभी से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछे जाएंगे। फिर आता है मराठा साम्राज्य, जिसमें महाराज शिवाजी के बारे में हम पढ़ेंगे। फिर जो अगला टॉपिक है यहाँ पर ब्रिटिश राज्य का अभ्युदय एवं स्वतंत्रता संग्राम, यानी जो 1857 का जो स्वतंत्रता संग्राम है उसके बारे में हम पढ़ेंगे, और फिर ब्रिटिश राज का जो क्या प्रभाव रहा उससे रिलेटेड क्वेश्चन हम करने वाले हैं। फिर यहाँ पर एक अदर पार्ट दिया गया है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के नाम से। वैसे ही अगर हम बात करें तो ये हिस्ट्री का ही पार्ट है, यानी इसको हम मॉडर्न हिस्ट्री के अंतर्गत पढ़ते हैं और इसमें भी कई सारे टॉपिक दिए हुए हैं और ये यहाँ पर फाइव मार्क्स का आपसे पूछा जाना है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से, यानी ये जो आपको फाइव टॉपिक्स दिख रहे हैं, फाइव हेडिंग्स दिख रही हैं, इनसे रिलेटेड फाइव नंबर के जो क्वेश्चंस हैं वो हमसे पूछे जाएंगे। इसमें कौन कौन से जो टॉपिक हैं वो शामिल हैं, तो इनमें स्वाधीनता आंदोलन के प्रारंभिक वर्ष, यानी जो भी आंदोलन चलाए गए महात्मा गांधी के द्वारा, स्वदेशी आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, साथ ही साथ कुछ क्रांतिकारी आंदोलन भी रहे, जैसे चौरी चौरा कांड की अगर हम बात करें, उसके अलावा जो काकोरी षड्यंत्र रहा उसके बारे में, तो इन सभी के बारे में भी हम पढ़ने वाले हैं। और साथ ही साथ विधायी संशोधन, ब्रिटिश इंडिया एक्ट क्या है, भारत छोड़ो आंदोलन, आज़ाद हिंद फौज और सुभाष चंद्र बोस के बारे में यहाँ पर इनसे रिलेटेड क्वेश्चन हमसे पूछे जाएंगे इस एग्जाम में। फिर जो हमारा अगला सेगमेंट है वो है भूगोल यानी कि जियोग्राफी। तो इसमें भी जियोग्राफी जो हमारी इंडियन जियोग्राफी है, साथ ही साथ जो वर्ल्ड जियोग्राफी है, दोनों से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। इनमें भारत एवं विश्व का भौतिक भूगोल है, यानी भौतिक स्वरूप क्या रहने वाला है, साथ ही साथ जो नदियों से रिलेटेड क्वेश्चन है, जैसे कि हमारा ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र है, गंगा नदी तंत्र है, यमुना नदी तंत्र है, साथ ही साथ जो अदर हमारी इंडिया में नदियां हैं, रिवर्स हैं, उनके बारे में यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। फिर भूजल संसाधन, जो पर्वत, पहाड़ियाँ, हिमनद हैं, इन सभी से रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। उसके अलावा मरुस्थल और शुष्क क्षेत्र क्या है, वन, कई सारे अलग अलग पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय वन, इन सभी के बारे में जो क्वेश्चन है वो आपको देखने को मिलेंगे जियोग्राफी के अंतर्गत।
उसके अलावा खनिज संसाधन, तो ये जो विशेषकर भारत में पाए जाने वाले अलग-अलग खनिज हैं, किस राज्य में, किस स्टेट में कौन सा खनिज पाया जाता है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ भारत एवं विश्व का जो राजनैतिक भूगोल है उसके बारे में भी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ जलवायु एवं मौसम, अलग-अलग क्षेत्रों में किस प्रकार का मौसम और किस प्रकार की जलवायु रहने वाली है, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। फिर आता है हमारा टाइम जोन। जैसा कि आपको पता है विश्व के अलग-अलग देशों में जो टाइम जोन है वो अलग-अलग रहता है, यानी ग्रीनविच टाइम से हम उसको मापते हैं और अलग-अलग किस प्रकार से उसका बंटवारा किया जाता है, उन सभी से रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। फिर आता है हमारा जनसांख्यिकी परिवर्तन एवं प्रवास, यानी इसमें बेसिकली जो जनगणना है 2011 की जनगणना के अनुसार भी कई सारे क्वेश्चन यहाँ पर बनते हैं, यानी सबसे अधिक साक्षरता किस राज्य की है, सबसे अधिक जनसंख्या, क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा राज्य, इस प्रकार के कई सारे क्वेश्चन यहाँ पर जो हमारा जियोग्राफी के अंतर्गत ही ये टॉपिक आता है। जनसांख्यिकी परिवर्तन एवं प्रवास में बेसिकली जनगणना से रिलेटेड ही क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाते हैं। फिर जो अगला सेगमेंट है हमारा वो है भारतीय अर्थव्यवस्था, यानी कि इंडियन इकोनॉमिक इकोनॉमी। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो इसमें जो हमारे टॉपिक हैं वो कौन से रहने वाले हैं, तो इनमें योजना आयोग और जो फाइव इयर्स प्लान्स हैं, जिन्हें यानी हम पंचवर्षीय योजनाएं कहते हैं, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। फिर मिश्रित अर्थव्यवस्था का विकास, यानी जैसा कि भारत की जो अर्थव्यवस्था है वो मिश्रित है, यानी कि पूंजीवादी और समाजवादी का मिला जुला रूप है, तो इसका किस प्रकार से विकास हुआ, इससे रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। फिर आता है हरित क्रांति, हरित क्रांति का विकास आ, कैसे हुआ, कौन इसके प्रवर्तक थे, उनके बारे में क्वेश्चन होंगे। साथ ही साथ दुग्ध विकास एवं ऑपरेशन फ्लड से रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। फिर आता है बैंकों का राष्ट्रीयकरण तथा सुधार, यानी बैंकों का कब कब राष्ट्रीयकरण किया गया, कौन से हमारे गवर्नमेंट बैंक हैं, कौन से हमारे प्राइवेट बैंक हैं, इन सभी के बारे में जो क्वेश्चंस हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। फिर जो अगला टॉपिक है वो है वर्ष 1991 में आर्थिक सुधार, यानी क्या रिफॉर्म किए गए, इकोनॉमिकल जो रिफॉर्म किए गए 1991 में, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। फिर यहाँ पर जो अदर टॉपिक होंगे, यानी वर्ष 2014 के बाद क्या आर्थिक सुधार हुए, कृषि सुधार, ढांचागत सुधार, श्रम सुधार, आर्थिक सुधार और जीएसटी को भी लाया गया यहाँ पर। तो इससे रिलेटेड कई सारे क्वेश्चन, ये अलग में अपने आप में ही टॉपिक है जीएसटी का, और इससे भी कई सारे क्वेश्चन पहले भी पूछे जा चुके हैं और आगे भी पूछे जाएंगे, तो वो क्वेश्चन हम आपको यहाँ पर कराने वाले हैं। फिर अगले सेगमेंट के बारे में देखते हैं। तो अगला जो सेगमेंट है वो है भारतीय संविधान या इंडियन पॉलिटी। तो इसमें भारतीय संविधान की जो मुख्य विशेषताएं हैं, जिसमें आपको यानी संविधान सभा का निर्माण कब किया गया, इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। साथ ही साथ किस देश से जो हमारे यानी भारतीय संविधान के स्रोत हैं उनके बारे में क्वेश्चन होंगे। साथ ही साथ राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत यानी किस आर्टिकल में कौन सी बात कही गई है उससे क्वेश्चन बनेंगे। फिर आपका मौलिक अधिकार जो हमारे काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं भाग थ्री में दिए गए हैं और इनसे रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। फिर संसदीय प्रणाली यानी जो लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। फिर हमारी संघीय प्रणाली यानी संघ एवं केंद्र शासित प्रदेश जो हमारी यूनियन टेरिटरीज हैं या जो हमारे स्टेट हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। फिर जो सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट से रिलेटेड जो क्वेश्चन बनेंगे वो हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे। साथ ही साथ स्थानीय निकाय एवं पंचायती राज से रिलेटेड जो क्वेश्चन बनेंगे उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो ये हमारा इंडियन पॉलिटी हुआ। फिर आता है सामान्य विज्ञान यानी जनरल साइंस। तो इसमें देखिए तीन नाम इसी प्रकार से दिए गए थे ऑफिशियल SYLLABUS के अंतर्गत, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो से कहीं से भी कुछ भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। टोटल फाइव क्वेश्चन ही यहाँ पर आपसे पूछे जाएंगे जो तीनों से रिलेटेड होंगे, यानी हमारे फिजिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन भी हो सकते हैं, केमिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन भी हो सकते हैं और बायोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन भी हो सकते हैं। अगला सेगमेंट है यहाँ पर सामान्य जागरूकता या जिसे हम स्टैटिक जीके भी कहते हैं। स्टैटिक जीके का मतलब यानी ये जो जीके है ये हमेशा सेम रहने वाली है, यानी इनमें परिवर्तन नहीं होना। जैसा कि जब हम करंट अफेयर्स के बारे में पढ़ते हैं तो वो हमारी बदलती रहती है, लेकिन यहाँ पर बदलना नहीं है, ये हमारी फिक्स है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो कौन-कौन से टॉपिक हमको पढ़ने हैं, तो भारत के पड़ोसी देश यानी जो हमारे पड़ोसी देश हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि यानी कौन से राज्य उन देशों के साथ अपनी सीमा बनाता है, इस प्रकार के क्वेश्चन हो सकते हैं। देश, राजधानी एवं मुद्रा, यानी किस देश की क्या राजधानी है, वहाँ पर कौन सी मुद्रा चलती है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। साथ ही साथ भारत के राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश से रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और भारतीय संसद से रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। वैसे तो ये टॉपिक वहीं पर कवर हो गया था, यानी वहाँ पर भी टॉपिक दिया गया है, ये इंडियन पॉलिटी का टॉपिक है, पर यहाँ पर उन्होंने दे दिया है स्टैटिक जीके के अंदर। फिर यहाँ पर राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय दिवस, जैसे कि पृथ्वी दिवस है, जल दिवस है, जो इम्पोर्टेंट हमारे इम्पोर्टेंट डेज हैं, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे। फिर हमारे आते हैं विश्व संगठन, यानी जो यूनेस्को है, यूनिसेफ है, उसके अलावा W T O, W H O जो आप सुनते हैं, वर्ल्ड के जो हमारे संगठन हैं, ऑर्गेनाइजेशन है, और इनके हेडक्वार्टर्स कहाँ पर हैं, इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन हमसे पूछा जाता है, तो वो सभी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और साथ ही साथ कुछ और जो टॉपिक है हमारे, जिनमें भारतीय पर्यटन स्थल, यानी कौन-कौन से हमारे पर्यटन स्थल हैं, टूरिस्ट प्लेसेस हैं, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। साथ ही साथ भारत की कला एवं संस्कृति, इसमें आपका डांस फॉर्म से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। साथ ही साथ जो अदर क्वेश्चन बनते हैं, यानी जो हमारे फेस्टिवल्स हैं, पर्व हैं, इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा सकता है कला एवं संस्कृति के अंतर्गत। उसके अलावा भारत एवं विश्व के खेल, यानी जैसे भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी है, उसी प्रकार से आपसे पूछा जा सकता है कि जो आपको कंट्री दिया गया है, इसका राष्ट्रीय खेल क्या है। उसके अलावा भारतीय अनुसंधान संगठन यानी अलग-अलग जो अनुसंधान केंद्र हैं वो कहाँ पर स्थित हैं, इससे रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिलेगा। फिर जो प्रसिद्ध पुस्तकें हैं यानी इम्पोर्टेंट बुक्स एंड ऑथर, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि ये जो बुक है ये किस राइटर के द्वारा लिखी गई है। और उसके बाद आता है हमारा अवार्ड्स, यानी ये जो अवार्ड हैं यानी जो पुरस्कार हैं किसे दिया गया, इसका कौन विजेता रहा, सबसे पहले ये पुरस्कार किस किसे मिला, इस प्रकार से कई सारे क्वेश्चन यहाँ पर बनाए जा सकते हैं। तो ये हमारे इम्पोर्टेंट टॉपिक थे जो कि पीटी के SYLLABUS में हमको कवर करने हैं, यानी इनसे रिलेटेड क्वेश्चन ही हम यहाँ पर करने वाले हैं। और अब हम आपको बताएंगे कि हम किस प्रकार से चीज़ों को पढ़ने वाले हैं। तो देखिए जो हमारा SYLLABUS है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर हम एमसीक्यू टाइप, जो हमारी एमसीक्यू फॉर्म में है हम यहाँ पर क्वेश्चन करेंगे और 30 क्वेश्चन हम डेली बेसिस पर यहाँ पर करने वाले हैं जो जीके के हर एक सेगमेंट से रिलेटेड होंगे। यानी ये जो 30 क्वेश्चन होंगे ये हमारे मिक्स्ड होंगे, इसी SYLLABUS के अनुसार होंगे, इसी SYLLABUS के अकॉर्डिंग ही हम ये क्वेश्चन करने वाले हैं जो SYLLABUS अभी हमने आपको बताया जीके के हर एक सेगमेंट से रिलेटेड। और टोटल 50 मार्क्स का वेटेज है, 50% का वेटेज है पूरे पीईटी एग्जाम में। तो यहाँ पर इसी प्रकार से 30 क्वेश्चन हम यहाँ पर करेंगे और डिटेल में उनके बारे में डिस्कस भी करेंगे। तो आप इसी तरीके से चैनल से जुड़े रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में और 30 क्वेश्चंस की सीरीज के साथ, और तब तक के लिए धन्यवाद।